हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे CITS entrance exam के रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे उसको लेकर हम बात करेंगे। दूसरा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे CITS entrance exam की तैयारी के लिए Best Book कौन सी रहेगी उसको लेकर भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। CITS entrance exam की तैयारी में आपको कम समय मिलेगा और एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करते समय आपको कौन सी गलती नहीं करनी है उसको लेकर भी हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate CITS electrician. जैसे ही वो सर्च करेंगे CITS electrician 2023-24 के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि टेलीग्राम चैनल पे आपको पीडीएफ वगैरह भी मिलती रहती है। बाकी अगर कोई छोटा मोटा अपडेट आता है या कोई नोटिस वगैरह आता है वो भी आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलता है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, अगर उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। और हाँ दोस्तों, मैंने CITS admission 2024 नाम से एक प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ पर जाकर आप अपनी ट्रेड से रिलेटेड जो कॉलेज है वो देख सकते हो, कितने कॉलेज है, वहाँ पर कितनी सीटें हैं, वो सारी चीज़ें मैं जानकारी वहाँ पर दे रखी है, तो आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। अब देखिए बात कर लेते हैं जो आपका CITS entrance exam होगा जुलाई के फर्स्ट वीक में, उसके रजिस्ट्रेशन कब से शुरू होंगे। तो देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियोज में बताया है कि जून के फर्स्ट वीक में जो आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो भरने स्टार्ट हो जाएंगे, जून का जो फर्स्ट वीक है। तो आपको अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रेडी रखने हैं, जैसे कास्ट सर्टिफिकेट है वो अपना तैयार रखना, क्योंकि ये सभी डॉक्यूमेंट आपके अपलोड होंगे। मैंने एक पिछली वीडियो में डॉक्यूमेंट के बारे में बताया है, वो भी आपको प्लेलिस्ट में ही वीडियो मिल जाएगी। अब बात कर लेते हैं CITS entrance exam की तैयारी के लिए Best Book. देखिए दोस्तों, अगर मैं बुक की बात करूं तो देखिए, अगर आपके पास iti में जो भी आपकी ट्रेड की बुक थी, ट्रेड थ्योरी की, वो ही आपके लिए बेस्ट रहेगी। आपको कोई भी एक्स्ट्रा बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी थ्योरी की जो थ्योरी है, थ्योरी वहाँ से पढ़ सकते हो, जो भी आपकी iti में बुक थी आपके पास, चाहे वो किसी भी प्रकाशन की हो, आपको अलग से कोई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट में आपको बुक मिल जाएगी, लेकिन उससे आपको कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होगा। ठीक है, आपको करना क्या है, आप अपनी थ्योरी पढ़िए, उसके बाद कुछ क्वेश्चंस हो गए उनको लगाइए, ठीक है। देखिए, जब तक आप थ्योरी नहीं पढ़ोगे, चीज़ें सिलेबस के अकॉर्डिंग कंप्लीट नहीं करोगे तो दिक्कत आएगी, क्योंकि यहाँ पर जो स्टूडेंट एग्जाम देते हैं वो iti वाले होते हैं, पॉलिटेक्निक बीटेक वाले होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कंपटीशन अच्छा खासा आपको देखने को मिलेगा। और मैंने कट ऑफ के बारे में भी बताया था, अगर आपको अपनी पसंद का कॉलेज चाहिए, मैंने उस वीडियो में बोला भी था, आपको सेवेंटी प्लस मार्क्स लेके ही आने पड़ेंगे अगर आपको nsti कॉलेज चाहिए, और वो भी अपनी पसंद का। अगर आप नॉर्थ में कॉलेज चाहिए और पास में आपको कॉलेज चाहिए, जैसे कानपुर की बात करूँ, जोधपुर की बात करूँ या फिर देहरादून की बात करूँ, अगर आपके सेवेंटी प्लस मार्क्स है तो आपको आसानी से कॉलेज मिल जाएगा। तो आपको करना क्या है, जो भी आपके पास iti में बुक थी, ठीक है, ट्रेड थ्योरी की, आप उसको पढ़िए। अब बात करूंगा कि भाई क्वेश्चंस तो ऑब्जेक्टिव आएंगे, उनकी प्रैक्टिस आपको कैसे करनी है उसको लेकर भी मैं बताऊंगा यहाँ पर। देखिए, उसके लिए आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। CITS entrance exam की तैयारी के लिए आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन करने के लिए सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं कि भाई इस मेंबरशिप में आपको क्या-क्या मिलेगा जिससे आप अपनी तैयारी अच्छे से कर पाओ, सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें कंप्लीट कर पाओ। तो यहाँ पर देखिए, CITS entrance exam membership, इसमें आपके जो ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चंस है उसकी पीडीएफ रहेगी। दूसरा आपके ट्रेड टेस्ट रहेंगे। तीसरा नॉन टैग क्वेश्चंस पीडीएफ, जो प्रीवियस ईयर में जो क्वेश्चंस आए हैं उसकी पीडीएफ है ये। चौथा यहाँ पर काउंसलिंग पर्सनल गाइडेंस, यानी जब आपकी काउंसलिंग होती है प्रॉपर आपको गाइड किया जाता है, जूम पर आपके लाइव सेशन होते हैं, प्रॉपर यहाँ पर किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं रहती है। तो आप हमारी मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो। मेंबरशिप ज्वाइन करने से आपको फ़ायदा क्या होगा, एक तो तैयारी आप अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग कर पाओगे, ठीक है। अगर थ्योरी आप अपनी iti बुक से पढ़ लेते हो और एमसीक्यू क्वेश्चन की प्रैक्टिस यहाँ से कर लेते हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं आने वाली है। इतना बोल सकता हूँ जितन जो ये मैं पीडीएफ आपको सेंड करूँगा, ठीक है, तो मैक्सिमम क्वेश्चन आपको यहीं से देखने को मिलेंगे, इससे बाहर क्वेश्चंस नहीं आएंगे, ठीक है। तो ये जो मेंबरशिप है आपके लिए बेहद ही फायदेमंद रहने वाली है, क्योंकि ये आपको हेल्प करेगी CITS entrance exam की तैयारी से लेकर फाइनल एडमिशन होने तक। तो जो भी स्टूडेंट लेना चाहता है वो सिंपली व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकता है। अब बात कर लेते हैं कि CITS entrance exam में कम समय मिलेगा तो कितना समय मिलेगा और कितना समय आपके पास है और कौन सी गलती आपको नहीं करनी है। तो मैं आपको बता दूं, देखिए आज बाईस जुलाई, बाईस मई है, ठीक है, बाईस मई है, और जो आपका एग्ज़ाम होगा, जो एग्ज़ाम डेट, वो जुलाई का फर्स्ट वीक होगा और मैक्सिमम सेकंड वीक हो सकता है, ठीक है। तो अब आप देख सकते हो आपके पास कितना समय है, समय बहुत कम है।
ठीक है, डेढ़ महीने से कम समय है, यानी ये सारी चीज़ें आपको, ये जो सिलेबस के अकॉर्डिंग चीज़ें हैं वो एक मंथ के अंदर कंप्लीट करनी पड़ेगी। ठीक है, और जो आपका रजिस्ट्रेशन होगा वो लगभग पंद्रह बीस दिन आपका रजिस्ट्रेशन चलेगा। जैसे एक जून से आपके जो रजिस्ट्रेशन है CITS एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म है वो भरने स्टार्ट हो जाएंगे। पंद्रह या बीस जून तक वो फॉर्म भरे जाएंगे। उसके लगभग पंद्रह दिन बाद या बीस दिन बाद आपका जो एंट्रेंस एग्जाम है वो हो जाएगा। ठीक है, ये मान के चलो लगभग आपके पास चालीस दिन है, तो चालीस दिन में आपको सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी सारी चीज़ें कंप्लीट करनी पड़ेगी, उसका रिवीजन भी करना पड़ेगा। दूसरा, कौन सी गलती नहीं करनी है, तो देखिए बहुत सारे स्टूडेंट इस चक्कर में है कि जब फॉर्म आ जाएंगे, फॉर्म भरने के बाद मैं अपनी तैयारी करूंगा, तो आपको ये गलती नहीं करनी है। अगर आप nsti कॉलेज से cits करना चाहते हो, क्योंकि अगर आप nsti में एडमिशन लेते हो तो आपका बहुत कम फीस में cits कंप्लीट हो जाएगा। बात करूँ itot की, तो itot की फ़ीस बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, और वहाँ पर हॉस्टल की फैसिलिटी भी नहीं है, इस बात का भी ध्यान रखना। तो आप कोशिश ये करिए कि आपको nsti कॉलेज मिले, उसके लिए आपको मेहनत करनी पड़ेगी, सारी चीज़ें अच्छे से कंप्लीट करनी पड़ेगी और आपको आसानी से जो nsti कॉलेज है वो मिल जाएगा। ठीक है, तो इस चक्कर में मत रहिए कि जब फॉर्म फिलअप कर दूंगा उसके बाद तैयारी करूंगा, तो देखिए ऐसा नहीं हो पाएगा। और एक बात का ध्यान रखना, जब तक आप खुद से बैठ के चीज़ें नहीं पढ़ोगे, क्वेश्चंस को हल नहीं करोगे, तब तक कुछ नहीं होगा। मैं आपको बता दूं, जब काउंसलिंग स्टार्ट होती है, बहुत जिन भी स्टूडेंट के सेवेंटी प्लस मार्क्स होते हैं उनको कोई दिक्कत नहीं होती, उनका फर्स्ट जो काउंसलिंग होती है उसमें ही nsti कॉलेज मिल जाता है उनकी पसंद का। ठीक है, लेकिन जिन स्टूडेंट के पचास या पचास से कम जिनके मार्क्स होते हैं उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत आती है कॉलेज मिलने में भी, और बहुत सारे स्टूडेंट को तो कॉलेज मिल भी नहीं पाता। ठीक है, अगर प्राइवेट में जाओगे वहाँ पे बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाता है, तो आप अपनी जो तैयारी है उसमें लग जाइए। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।